Hello everyone, welcome to my channel Irchina Fashion Designer So guys, कैसे हैं आप सबी लोग? I hope कि आप सबी लोग अच्छे होंगे, सवस्त होंगे तो देखेगा फ्रेंट से एक बुनाई डिजाइन लेकर आई हो बहुत आसान बुनाई डिजाइन है बिगनर्स इसको बहुत आसानी से बना सकते है और केबल की तरह यह डिजाइन चलता है लंबा सीता सीता जैसे वर्टिकल में यह डिजाइन चलता है 4 पंडों का डिजाईन मतलब 4-4-4 के multiple में आपको इसां पंडे लेने हैं 3 पंडे डिजाइन को सैट करने के लिए एकस्टा रखने के ठाकते हैं बोर की मिल्टिपल चार के गुले ले ले लिजिएगा, तेन फन्दे एकस्टर रख लेजएगा और चार सलाई में कोई डिजाइन है, चारो सलाई अध्यान से देखेगा, वीडि़ी को स्किप मत कीजेगा और यह जो डिजाइन है वो रोंग साइड सी स्टार्ट होगा, इसलिए मैंने यहाँ पर देके फंद्रण्दे डाले जस्ट रोंग साइड पर हो मैं, पहले से Лाहिये मेरी, मैं उल्टी साइड से ही यह डिजाइन बनाना स्टार्ट करूंगी और इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए बहुत सुन्दर बनके आता है तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे तो देखे पहला फंदा हम इस तरह से उल्टा बना लेंगे उल्टी साइड है तो देखे पहला फंदा स्लिप करके धागा पीछे लेके जाएंगे एक फंदा हम बनाएंगे सीधा यहां से हमारा रिपीट पैटन स्टार्ट होगा अब धागा अपनी तरफ लाएंगे तीन फं अब देखिए एजिस्टिस छोड़के 1,2,3,4 फंदे और एक जाली, यही हम बार बार रिपीट करेंगे, देखिए 1 फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ इन फंदे उल्टे, 1,2,3, जाली आप देखिए ऐसे भी डाल सकते हूं या फिर ऐसे भी डाल सकते हैं कि यहीं से आप दागा पीछे ले जाए सीधा बना बना देजे इस तरह से, धागा अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, 1,2,3, जीख है देखिए अब यहीं से आप ऐसे सीधा बना बना बनाएंगे तो देखिए एक यहां यह जाली पड़ रही, अब धागा अपनी तरफ तीन फंदे 1,2,3, नेक्स्ट फंदा बनाएंगे सीधा जाली डालते हुए, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, अब देखिए, अब देखिए फ्रंट साइड आ गये हैं, सेकेंड उपर, तो पहला फंदा इस तरह से सीधा बनाऊंगी, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, और जो लोग पूछते हैं कि कौन सी बूल ली हैं, कौन सी निडिल ली हैं, तो देखिए, दस नमबर की निडिल हैं और नॉर्मल बूल हैं, ताका पीछे लेकर जाएंगे, अब देखिए, क्या करना हैं, जो जाली वाला फंदा है ना, इसको ऐसे गिरा देंगे, और इस फ फंदा भी ऐसे ही बुनेंगे, यह देखिए, इस तरह से, इस फंदे को ऐसे ही स्लिप कर लेंगे, पस यही रिपीट करेंगे इस रो में भी, एक फंदा उल्टा, ठागा पीछे चाली गिरा देंगे, इस तरह से, इसको लूज करेंगे, यहां से दो फंदे, वन, टू, ऐस स्लिप कर लेंगे, फिर देखिए, एक फंदा उल्टा, ठागा पीछे, यह से गिरा देंगे, और इसको देखो, यहां से ऐसे, इसको ऐसे बुनेंगे, वन, टू, इसको स्लिप कर लेंगे, फिर से रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा धागा पीछे, इसे गिराएंगे, इसको बढ़ा कर लेंगे, दो फंदे इसको नीचे से निकालेंगे, वन, टू, से स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरब, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एजिस incumbent को सीधा अपना देखिए, इह देखिए, second row बन गई, अब हम आगे अपनी third row है, पहला फंदा दिखिए हम slip कर लेंगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ यह जो slip क्या हो फंदा इसे उल्टा बनाएंगे, next row one की तरह ही बनाया जाएगा यह, इस तरह से तीन फंदे उल्टे, देखिए एक फंदा स सीधा, धागा पनी तरफ यह, पिन फंदे उल्टे, one two three, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ यह, पिन फंदे उल्टे, one two three, एक फंदा सीधा, पिन फंदे उल्टे, one two three, एक फंदा सीधा, पिन फंदे उल्टे, one two three, गेक वंधा सीधा, धहा अपने तरफ एक वंधा उल्टा, इसी तरह से ही ही πैसיה ह gradual कंप्रेटों कोी अपमाइब word ० OM ब्रेटों पर धेज़ा स्विर्ड करेंगे, धहा फने तरफ एक वंधा धहा पीछ थी तेन फंदे सीधा, वान तो हगा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा हगा पीछे तीन फंदे स्वीटे वन तू थ्री पस यही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे यह देखी वन तू थ्री हगा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा तीन फंदे स्वीटे वन तू थ्री धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा थागा पीछे एज इस्टिच को सीधा बनाते हैं तो देखेंगे यहां पर यह जो चार सलाईया मैंने वताई यही रिपीट करेंगे रो बन एक बार फिर से देख लीजे बस प तो देखेंगे न धागा पीछे ले जाए एक जाली बना दीजे एससे सीधा फंदा बनाते हुगा पीण पंदे उल्टे यही रिपीट करती हुए जाएगे दागा पीछे, एक फंदा सीधा, सुरी पीछे नहीं ले जाएंगे, अगर आपको पीछे जैसे धागा ले जाएंगे तो ऐसे जारे डाल देगे तीम फंदे उन्टे वान टू टू तीम उन्टे को धागा पीछे और एक जाली पैसे एक फंदा सुन्दा तो देखिए यह चार सलाएं मैंने आपको बताएंगे आप बार बार यही रिपीट करते हुए जाएंगे बहुत सुन्दर डिजाइन बनके आएगा इस तरह से देख कुछ इस तरह से दिखाई देगा मैंने यह बना के रखा हुआ है सेंपल आपको दिखाने के लिए देखिए केबल की तरह यह चारेगा बिल्कुल केबल जैसे बनती है न ऐसे बहुत हुसुरत बनके आता है आप इसे पर ट्राइ जरूर करना रंड साइड इसकी यह है और साइड देखिए इस तरह से है यह इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए बच्चों के बड़ों के जैन स्वेटर लेडी स्वेटर कार्डीगन स्काफ मॉकलर ब्लैंकेट जैकेट बेबी जैकेट और लेडीज कार्डीगन कहीं भी डालिए बहुत सुंदर बन गया थ अगर आपने अभी तक नहीं देख रहा है तो जाके देखिए यार लिंक डिस्कुशन बॉक में मिल जाएगा आपको वहां पर मैं डियाइवार स्किन केर एर केर से वीडियो बनाती हूं और नहीं शॉपिंग किस तरह से करते हैं करना सिखाती हूं तो एक बार जाके देख वीडियो आपको ज्मूश्म फसंद आएगा तो उस चैनल को भी subscribe किजगा्य जाते है और हाँ आज यहीडियो पसंद आई है लाइकि चैनल तर आप पहली बार आ है subscribe आपको समय से सबसे पहले मिलते रहें तो चलिए किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक देथा इंक्यूबाबाइ